Hello everyone, welcome to study tube Set number 93 देखेंगे हम लोग इस वीडियो में इस स्रीज का और चाल और वेक चाप्टर का पार्ट 2 देखेंगे पार्ट 1 अगर आपने नहीं देखा है तो पार्ट 1 जा करके देखिए इस वीडियो में हम लोग इस चाप्टर का पार्ट 2 देखेंगे और इस पूरी स्रीज का set number 93 है इस स्रीज के अन्दर आने वाले हर वीडियो का PDF डाउनलोड करने के लिए ये टेलिगराम चैनल का ID है आप इस ID के माधिम से टेलिगराम चैनल को जोईन कर सकते हो PAOI को पीडियो को डाउनलोड कर सकते हो keyword code scan करेगे भी टेलिगराम चैनल से जूर सकते हो तो पहला प्रस्शन है, एक निश्चित दिशा में चाल को डैश कहते है देखिए चाल को हम लोग वेग भी बोल सकते हैं लेकिन कब, जब दिशा निश्चित हो जब दिशा निश्यत होती है तो जो चाल होती है उसी को हम लोग वेग कहते हैं तो B हमारा आंसर हो जाएगा जैसे कोई गारी है सीधी रेखा में जा रही है सीधी रेखा में एक निश्य दिशा में जा रही है तो गारी के जो speed है उसी को हम लोग velocity भी बोल सकते हैं यानि गारी के जो चाल है उसी को हम लोग wave भी बोल सकते हैं लेकिन अगर दिशा बदलते हुए दूरी तैकी जारी है तो चाल कुछ और होगा, wave कुछ और होगा हमेशा चाल बड़ावर wave नहीं होगा एक निश्ची दिशा में जो चाल है उसी को हम लोग wave बोलते हैं wave परिवर्थी तो हो सकता है wave जो है एक सदिश राशी है wave के पास परिमान भी होता है प्लस दिशा भी होती है तो अगर वेग को परिवर्थी तीकरना है तो आपके पास 3 तरीके हैं पहला तरीका यह है कि आप पडिमान बदल दो, इस पडिमान को हम लोग यहाँ पर चाल बोल सकते हैं, कि वेग के पास चाल के साथ साथ दिशा होती है, तो गारी के स्पीड को चेंज कर दो, तो हम बोल सकते हैं कि वेग भी चेंज हो गया, अगर आपने सपीड को मालो constant रखा, इस सपीड आपने fix कर दिया, लेकिन आप direction बार-बार change कर रहे हैं, तो भी वेग में परिवर्तन हो जाएगा, या फिर आप दोनों का बदल दो, speed भी change और direction भी change कर रहे हो, तो भी वेग में परिवर्थन हो जाएगा तो वस्तु की चाल और गती की दिशा दोनों में परिवर्तन से, वस्तु की चाल में परिवर्तन से, गती की दिशा में परिवर्तन से, तो उपर इक तो सभी हो जाएगा, इन मैंसे कुछ भी आप कर दो, तो वेग में परिवर्तन हो जाएगा, लेकिन अगर आपको चाल में प परिवरतन हो जाएगा एक वस्तु का वेग नियत होता है एक वस्तु का वेग नियत होता है अब देखो वेग के बाड़े में हम लोग ने क्या देखा कि भाई इसके पास चाल है चाल के साथ साथ क्या है कि दिशा है एक निश्य दिशा में चाल को हम लोग वेग बोलते हैं त तो वेग नियत है, नियत यानि कि constant है, इसी को हम लोग बोल चकते हैं कि एक समान, एक समान वेग, नियत वेग बोल दो या फिर एक समान वेग बोल दो बात एक ही है, तो अगर आपको वेग नियत करना हो, वेग आपको constant करना हो, वेग अगर आपको constant करना हो, constant velocity, इंगलिश मे तो जो चाल है ये भी constant होनी चाहिए और जो दिशा है ये भी constant होनी चाहिए तब जाकर के वेग जो है नियत होगा वेग अगर नियत है इसका मतलब ना तो speed बदल रही है ना तो चाल में पड़िवर्तन हो रहा है और नहीं दिशा में पड़िवर्तन हो रहा है सारे ये दोनों के दोनों क्या है कि निशित है, constant है तब ही हम लोग वेग को नियत बोलेंगे तो बस्तु की चाल और गती की दिशा दोनों नियत हो तब हम जाकर के वेग को नियत बोलेंगे अधरवाईच क्या होगा? हम लोग ने जेश्ट देखा चाल में परिवर्थन कर दो, दिशा में परिवर्थन कर दो या फिर दोनों में परिवर्थन कर दो, वेग में परिवर्थन हो जाएगा अगर आपको वेग नियत रखना है तो चाल और दिशा ये दोनों ही नियत होने चाहिए एक गारी का ओडोमीटर क्या मापता है गारी में ओडोमीटर लगा होता है जिसमें हम लोग देखते हैं कि गारी कितनी चली है गारी में ओडोमीटर लगा होता है एक यंद्र लगा होता है जो गारी दोरत तैगी के दूरी को बताता है तो गारी दोरत तैगी के दूरी यह मापता है कौन ओडोमीटर एक गारी का स्पीडोमीटर क्या मापता है एक गारी का स्पीडोमीटर मापता है गारी की स्पीड, गारी की चाल तो B हमारा आंसर हो जाएगा देख लो, किसी पर्टिकुलर टाइम पर पर किसी instant पर गारी की speed क्या है वो ये speedometer बताता है तो ये automator है और ये speedometer है और ये जो चाल है जो ये speedometer बताता है कि गारी की चाल कितनी है ये instantaneous speed होती है इसे बोलते हैं हिंदी में ताथशनिक चाल ताथशनिक चाल ये औसाथचाल जो है औसाथचाल जो है ये नहीं बताएगा कौन speedometer जिस चाल को बताता है वो ये चाल होती है ताथशनिक चाल instantaneous speed instantaneous speed यानि किसी instant पर speed क्या है वो बताता है तो किसी instant पर गारी के चाल होती है उसे हम लोग instantaneous speed बोलते हैं ताथशनिक चाल बोलते है यात्रा शुरू करते समय का automator 2000 km पर दर्शीद करता है और यात्रा समापती पर 2400 km पर दर्शीद करता है यदि इस यात्रा में 8 घंटे लगते हैं तो कार की उसत चाल को ज्यांत करें जैसे माल लीजे आपने घर से बाइक को निकाला बाइक पर आप बैठते हैं उस समय आप automator में यानि कि यहां पर य चली हुई है अब तक 2000 km फिर मालो आप जाते हैं किसी जड़नी पर निकलते हैं बाइक लेकर करके जाते हैं और जहां पर जड़नी खत्म करते हैं वहां पर आप देखते हैं कि जो रिडिंग है यह हो चुकी है 2400 km जब आपने स्टार्ट किया था उससे में automator की रिडिंग यह थी जब आपने जड़नी complete कर लिया तब automator की रिडिंग यह है यहने कि अब जो बाइक है वो इतनी चल चुकी है तो इस पूरे जड़नी में जो डिस्टेंस कवर किया गया है वो कितनी है 400 km यह डिस्टेंस कवर किया गया है और टाइम कितना लगा है टाइम लगा है टोटल डिस्टेंस कितना है 400 टोटल टाइम कितना है यह किलो मीटर में है और यह घंटा है तो 50 km पर आर यह औस चाल है यानि इस पूरे जड़नी को जो complete किया गया है वो मोटे तोर पर इस स्पीड से complete किया गया है याद रखिएगा यह औस चाल है इसका मतलब यह नहीं है क किलोमेटर पर आहर कि स्पीड से ends चली है नहीं यह औस चाल हो सकता है कहीं पर इस पेड़ प्यूनी के दोरान वही स्पीड रही होगी नहीं तब तो हम उसे constant speed बोलते है न एक समान चाल बोलते है उस से एक समान चाल लेकिन एवरेज स्पीड हमें मोटे तोर वदाता है कि हां इस स्पीड से चलि होगी बट एक्ट्टल में इससे ज़्यादा भी स्पीड से चली हो सकती है और इससे कम भी स्पीड से चली हो सकती है तो 50 km per hour ठीक है अगर यहीं पर मालो मैं आपसे बोल देता है क constant speed यानि कि नियत चाल, नियत चाल जो है 50 km पर आवर हैं, इसका मतलब पूरे जड़नी के दोरान जो है speed 50 km पर आवर ही रही होगी, लेकिन average speed का मतलब यह नहीं होता है, average speed का मतलब मोटे तौर पर मोटा मोटी जो है, यह speed रही है, लेकिन ऐसा हो सकता है कि इससे ज़्यादा भ प्रित्वी पर इस्थित station से उस अंतरिक्षियान की दोरी क्या है, देखें अंतरिक्षि से एक signal को प्रित्वी तक पहुँचने में 5 मिनट का समय लगता है, तो जो signal है वो प्रित्वी तक पहुँचेगी, किस speed से, light के speed से, light के speed से जो है वो signal जो है अंतरिक्षियान से प्र स्लाइड की स्पीड होती है 3 into 10 to power 8 मीटर पर सेकेंड और इसे टाइम कितना लगता है पांच मिनट पांच मिनट बोले तो 300 सेकेंड पांच गुने में 60 यानि कि 300 सेकेंड तो डिस्टेंस वरावर क्या होगा डिस्टेंस वरावर होगा वेलॉस्टी और इंटुमें टाइम या 3 गुने 10 पे पावर 8 गुने में 300 तो यह हो जाएगा हमारी 3 गुने 10 पे पावर 9 गुने 10 पे पावर 10 मीटर वेग में परिवर्तन की दर्गो कहते हैं तरन को अम लोग ये से डिनोर्ट करते हैं देखें, तौरन उत्पन तभी होगा जब वेग में परिवर्तन होगा, अगर वेग में परिवर्तन नहीं होगा, तो तौरन उत्पन नहीं होगा, मतलब अगर वेग नियत हो जाए, अगर वेग नियत हो जाए, और वेग नियत कब हो सकता है, जब चाल नियत हो, प्लस दिशा अगर परिवर्तन हो जाए और परिवर्तन कब कब हो सकता है जब चाल में परिवर्तन हो जाए या फिर चाल नियत है तो दिशा में परिवर्तन हो जाए या फिर दोनों में परिवर्तन हो जाए तब जा करके वेग में परिवर्तन हो जाएगा और वहां पर तोरण उत्पन हो जाएगा जिस दर से व्यग में परिवर्तन होगा उसे हम लोग तोरण बोलेंगे ठीक है तोरण का एसाई मातरक है देखो तोरण का एसाई मातरक होता है meter per second square meter per second square तो C हमारा answer हो जाएगा meter per second square दोको तरण बराबर होता है वेग में परिवर्तन के दर वेग में परिवर्तन बटे में समय तो उपर में देखो velocity है velocity के लिए इसाइमात्रक क्या आता है meter per second और निचे में second है तो meter per second velocity के लिए और फिर यह time है तो इसके लिए second तो meter per second square जो है SI मातरक निकल करके आएगा C हमारा right answer हो जाएगा ये जो है ये SI मातरक है किसके लिए आप बोल सकते हो speed के लिए और आप बोल सकते हो velocity के लिए चाल और वेक दोनों के लिए SI मातरक जो है meter per second ही होता है तोरन का सही सुतर है तोरन का सुतर ये होता है A बड़ावर V minus A बड़ावर V minus U by T देखो जो V है इसे हम लोग बोलते हैं अन्तिम वेग इसको हम बोलते हैं final velocity अन्तिम वेग final velocity और जो U है इसे हम लोग बोलते है initial velocity इनीशियल वेलोसिटी इनीशियल वेलोसिटी यानि कि आरंबिक वेग अंतिम वेग आरंबिक वेग और जो टी है वो है हमारा टाइम और यह जो है वो है तोरण एक्सलिशन रिनात्मक तोरण को क्या कहते हैं दोको रिनात्मक तोरण को रिनात्मक तोरण को हम लोग बोलते है मंदन मंदन सी हमारा आंसर अगर तोरण रिनात्मत है तो उसी को हम लोग मंदन बोल सकते हैं स्वतंत्र रूप से गिर रही वस्तू निम्ड में से किसका उधारन है स्वतंत्र रूप से गिर रही वस्तू जैसे मालो आप किसी उचाई पर चले गए माल लो आप किसी छत पर चले गए और छत पर से क्या करते हैं, एक गेंद को गिरा देती हूँ, छोड़ देती हूँ, फेकते नहीं हो नीचे, आपने क्या क्या पक्रा और बस छोड़ दिया, रिलीज कर दिया, एक होता Cliff ن, कि नीचे और आप ठेकोगे, दम लगा करके, Force लगा फ्री-फॉल जिसे मोलते हैं स्वतंत्र रूप से गिरना तो जब कोई गेंद या फिर जब कोई वस्तू स्वतंत्र रूप से गिरती है यानि कि वेग बोल सकते हो यहाँ पर क्योंकि जो दिशा है वो तो निश्चित है नीचे की ओर है और जो भी स्पीड होगी उसे वो लोग वेलोसिटी भी बोल सकते हैं क्योंकि दिशा यहाँ पर निश्चित है तो इसे आप और समान गती बोल दो और समान चाल बोल दो और समान वेग जैसे जैसे वस्तु नीचे की और आती है वैसे वैसे जो इसकी चाल है या फिर जो वेग है वो बढ़ती जाती है वो बढ़ती जाती है यानि वेग में परिवर्तन होता जाता है तो जैसे ही वेग में परिवर्तन हुआ तो यहाँ पर क्या होगा कि तॉरन भी उत्पन हो जाएगा लेकिन वेग लगता बढ़ता तो है लेकिन समान दर से बढ़ता है तो अगर समान दर से बढ़ता है तो तॉरन हम यहाँ पर बोलेंगे कि एक समान है अगर वेग में परिवर्तन समान रूप से होड़ा है है ना वेग में परिवर्तन अगर समान रूप से होड़ा है तो वेग में परिवर्तन की जो दर है वो भी एक समान रहेगे यानि कि हम बोल सकते हैं जो तौरन है वो एक समान है एक समान तौरन तो यह आपको दिहान में रखना है कि जो यह होता है ना स्वतार रूप से कोई बस्तो नीचे गिरती है या फिर इसी को में लोग free fall बोलते हैं जब ऐसा होता है तो यह example होता है आ समान गती का या फिर आ समान चाल का या फिर आ समान वेक का और यह एक्जामपल होता है, एक समान तॉरन का, तो A समान गती बोल दो, और एक समान तॉरित गती बोल दो, C और D दोनों यहाँ पर सही हो जाएगा, तो E हमारा आंसर, उपड़ी तुमें से एक से अधिक, जो है हमारा सही हो जाएगा, आसमान गती या आसमान चाल, आसमान वेक बोल सकते हो, और एक समान तॉरित गती, तॉरित गती का मतलब होता है, जिस गती में तॉरन हो, और वैसे भी हम जानते हैं, कि जब अस्तु नीचे गिड़ती है, तो जो A बड़ावर होता है, वो हमारा G होता है, और यह 9.8 मीटर पर 2.02 ही होता है, यहां के एक समान तॉरन बना रहता है, क्यों? क्यूंकि एक समान दर से जो हें वेग में परिवरतन होता है, तो यह important है, यह दिया गया graph किस अवस्था को नरुपित करता है, यह एक graph दिया गया है, और यह y axis पर जो है दूरिये है और x axis पर जो है time है, समय जो है लगतार बढ़ रहे हैं ना जैसे मालो यह एक time है यहां पर अगर आप distance देखो तो यह cover किया जा रहा है जो भी distance है यहां पर मालो यह distance में माल लेता हूं कि 10 meter है ठीक है फिर हमने क्या किया time को फोड़ा आगे बढ़ाया तब distance से देका अभी भी 10 meter है फोड़ा सब और time आग बढ़ाया तो देखा कि 10 मीटर अभी भी है, यानि समय तो बढ़ रहा है, लेकिन तैय की कि दूड़ी नहीं बढ़ रही है, इसका मतलब वस्तु रुकी हुई है विराम अवस्था में है, तो इस प्रकार का जो ग्राफ हम मिलता है, डिस्टेंस टाइम के बीच, वो ग्राम अ देखो दूरी और समय के बीच में ही है यह X-axis है यह Y-axis है Y-axis पर दूरी है X-axis पर समय है इस बार देखो एक सलर डेखा आपको दी गई है जो की origin से पास हो रही है मूल बिंदू से गुज़र रही है यह आप दिहान में रखेंगे यह एक समान गती एक समान गती का ग्राफ है एक समान गती की अवस्ता यह हमारा आमसर हो जाएगा यह आप दिहान में रखेंगे की एक समान गती के लिए एक समान गती के लिए दूरी समय ग्राफ सरल रिखा होती है जबकि और समान गती के लिए दूरी समय ग्राफ वक्र रिखा होती है कर्व लाइन होती है वेरी वेरी इंपोर्टेंट एक समान गती के लिए समान समय अंतराल में समान दूरी तई की जाती है तो उसे में लोग एक समान गती बोलते हैं उस समय दूरी और समय के वीड़ जो graph मिलेगा वो सरल रडेखा आपको मिलेगी और समान गती के लिए दूरी समय graph वक्र रडेखा होती है दिया गया graph किस अवस्था को नरुपेद करता है यहाँ देखो फिर से दूरी है y-axis पर समय है x-axis पर इस बार state line नहीं है इस बार क्या है कि curve line है यह जो है न यह curve line है तो curve line यानि कि अ समान गती की अवस्था तो तीन graph आपने देखे distance time graph यह हमालो distance से यह time है एक आपने यह देखा वस्था जो है रुकी हुई है एक आपने यह देखा कि वस्था जो है एक समान गती से है चल रही है और एक आपने यह देखा यह यह हो जाया या फिर यह हो जाया मतलब आसमान गती यह सारे graph जो है important है विराम से राहूल अपनी साइकिल को चलना चलाना शुरू करता है विराम से विराम से मतलब जो प्राडम्बिक वेग है वो 0 है 30 सेकंड बाद जो उसका वेग है वो 6 मिटर पर सेकंड हो जाता है 30 सेकंड बाद यानि कि 30 सेकंड बाद जो इसके पास अब वेग है उसे हम लोग V से रिनोट करेंगे यानि कि जो अंतिम वेग है वो है 6 मीटर पर सेकेंड पुछा है साइकिल के तुरण की गरना कीजिए तो तुरण बराबर बहुत ही असान फर्मूला है V-U बटे में T V आपको पता है 6 है U 0 है और जो समय लगा यहाँ पर तो एक बटे में 5 यानि कि 0.2 मीटर पर सेकेंड स्क्वार यह तुरण है 6 मीटर पर सेकेंड वेग से गतिशील साइकिल पर राहुल इस प्रकार से ब्रेक लगाता है कि इसका वेग 5 सेकेंड में कम होकर 4 मीटर पर सेकेंड हो जाता है cycle का मंदन ज्याद करें मंदन बोल दिया मतलब आपको पहले ही बता दिया गया कि भाई साब जो acceleration आप निकाल करके लाओगे वो negative होगा मंदन का मतलब वही हो ना कि रिनात्मक तुरन और रिनात्मक तुरन कब मिलता है हमें अगर समय के साथ speed कम होती है तो जो तुरन मिलेगा आपको ना वो रिनात्मक मिलेगा यहां सवाल में ही वो लखा है कि मंदन याद करिए यानि कि जो negative acceleration आगन वो गयाद करिए जो प्राडंबिक वेग है वो 6 मिटर पर सेकंड है 6 मिटर पर सेकंड जो अंतिम वेग है वो 4 मिटर पर सेकंड है यानि 6 मिटर पर सेकंड से राहूल साइकल को चला रहा था फिर उसने ब्रेक अपलाई किया ब्रेक अप्लाई करने के बाद जो है 5 सेकंड में 5 सेकंड में साइकल की जो स्पीड है वो 6 मिटर पर सेकंड से घट करके 4 मिटर पर सेकंड रही है तो अब तौरन निकालो V-U बटे में T ये फर्मूल है V हमारे पास 4 है U हमारे पास 6 है और जो टाइम है वो है 5 तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस 2 बटे में 5 यानि कि माइनस 0.4 मिटर पर सेकंड स्क्वार अब यहाँ पर दिहान से देखो सवाल में आपसे मंदन पूछा है मतब सवाल में आपसे माइनस A पूछा है तो A बराबर माइनस 0.4 मिटर पर सेकंड स्क्वार है तो माइनस A बराबर हो जाएगा 0.4 मिटर पर सेकंड स्क्वार यह माइनस A क्या है यह है मंदन मंदन यानि कि निगेटिव एक्सलेरेशन जब आपसे मंदन बोल दे तो आपको minus chain के साथ answer नहीं देना है अगर यहीपर आपसे तुरन पूछा जाता तो आप answer करते हैं minus 0.4 meter per second square लेकिन आपसे मंदन बोला है यानि कि negative sign जो है अप सवाल में पहले से ही लगा हुआ है तो आप negative sign नहीं लगाएंगे आप सीधा बोलेंगे 0.4 meter per second square बटे में T जो अंतिम वेग है वो ये है 10 meter per second जो प्राड़ामबिक वेग है वो 25 meter per second है समय कितना है 5 है तो यहाँ पर हो जाएगा minus 15 बटे में 5 यानि कि minus 3 meter per second square इस बार क्या है कि आप से तौरन पूछा है तौरन तो तौरन बताएंगे minus 3 meter per second square लेकिन यही पर अगर मंदन बोला जाता तो हम आंसर करतें 3 meter per second square मंदर मतलब already minus 10 लगा करके आप से पूछा गया है सवाल माली जी कोई लड़का 10 meter per second की नियत चाल से नियत चाल से चलड़ है मेरी गो राउंड जूले पर सवारी करने का अनंद ले रहा है इससे ग्यात होता है कि वह लड़का मेरी गो राउंड जूला जो होता है वो वरिताकार पत पर गूमता है मेरी गो राउंड जूला जो होता है वो वरिताकार पत पर गूमता है सरुकलर पात पर गूमता है आप से यह भी वो लखा है कि जो लड़का है वो घुमड़ा है इस जूले पर यानि कि इस विर्ताकार पत पे 10 मीटर पर सेकेंड के नियत चाल से constant speed से constant speed से देखो constant velocity नहीं है constant speed है constant velocity तो संभव भी नहीं है यहाँ पर तो पहला विकल्प है कि लर्का विराम में नहीं भाई 10 मिटर पर सेकेंड के स्पीर से घूम रहा है तो विराम में कैसे हो जाएगा ये नहीं होगा एक समान वेग से गमन कर रहा है एक समान वेग का मतलब समद रहे हो नियत वेग से गमन कर रहा है और मैंने आपसे पहले ही चर्चा कर लिया हुआ है कि नियत वेग का क्या मतलब होता है नियत चाल पलस नियत दिशा तो नियत वेग वरावर नियत चाल पलस नियत दिशा देखो नियत चाल तो है सवाल में दिया हुआ नियत चाल 10 मिटर पर सेकेंड यह नियत चाल है लेकिन क कोई वस्तु वृत्य पात पर गूंती है तो इसकी दिशा में लगातार परिवर्तन होता है यहां पर वस्तु जो है इस दिशा में जा रही थी यहां पर वस्तु की दिशा ये है यहां पर वस्तु की दिशा ये है यहां पर वस्तु की दिशा ये है यहां पर वस्तु की दिश तो तो ये भी कहना घलत हो जाएगा बिना तोरयं कि गवन कर रहा है तो जब भी वेग परिवर्तन हो जाएगा तो ये भी आंसर नहीं होगा ये भी आंसर नहीं है तो इस गती में भी तोरण है तो तोरित-गती हम बोल सकते हैं एकसेलेटर्ट मूशन बोल सकते हैं अब सिधा याद रखो ऑस Efendimiz है आज समान चाल〜 यह और समान गती बोले या पिर ऑसमान वेग बोल इसी को हम लोग तौरित गती भी बोल सकते हैं तौरित गती क्योंकि अगर चाल और समान है मतलब वेग में परिवरतन हो जाएगा हम बोल सकते हैं वेग और समान है मतलब वेग में परिवरतन हो रहा है तो इन सारी केसित के अंदर क्या है कि तौरण उत्पन होगा तौरित गत भी बोल सकते हैं यहां पर हो सकता है कि तोरण जो है रिनात्मक हो यहां पर धनात्मक हो कुछ भी हो सकते हैं हम उसे बोलेंगे तोरित गती ही दिये गए विटी ग्राफ से यह निश्कर्ष निकाल सकते हैं कि पिंड यानिकी ऑबजेक्ट बॉड़ी यहां पर देखो यह एक्स एक्सिस पर टाइम है वाई एक्सिस पर क्या है कि वेग है या फिर चाल बोल दो आप तो यहां पर देखो हम समय मालो कि यहां पर जो भी टा रहे हैं लेकिन स्पीड अभी पांच मीटर पर सेकंड हम समय बढ़ा रहे हैं अभी पांच मीटर पर सेकंड है समय बढ़ा रहे हैं अभी पांच मीटर पर सेकंड है जानी time में change तो हो रहा है लेकिन speed में change नहीं हो रहा है यानि कि समय के साथ जो speed है वो constant है यानि कि ये जो graph है ये एक समान गती कर रहा है एक समान गती जो वस्तू कर रहा है उसका graph है ये किसका graph है uniform motion uniform motion या फिर बोल सकते हो uniform speed अगर दिशा निशित है तो हम uniform velocity भी बोल सकते हैं थोड़ देर पहले आपने जो एक graph देखा था इस प्रकार का जो था वो distance time के बीच था दूरी और समय के बीच ये चाल और समय के बीच है कौन सा graph एक समान गती का सही निरूपर करता है सारा जो graph है वो distance time axis के बीच है distance time यहाँ देखो ये एक समान चाल के लिए है तो यही हमारा answer हो जाएगा ये और समान चाल के लिए है और यहाँ पर जो है जो वस्तु है वो rest में है विरा मवस्ता में है एक बस अपने चाल को 10 सेकंड में 36 km पर आर से 22 km पर आर तक बढ़ा दीती है कि इसका तुरन तुरन बताना है मीटर पर सेकंड में मीटर पर सेकंड स्क्वाइर में स्पीड आपको दिया गया है तो यह हमारे पास है 36 km पर आर देखो km पर आर को मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए 52118 से गुणा कर देते हैं तो यह हो जायागा 10 मीटर पर सेकेंड जो अंतिम वेग है वो है 72 किलो मीटर पर आर दखो मैं वेग बोल रहा हूं लेकिन यहापर चाल लिखा हुआ है तो आप समझ जाना कि निश्य दिशा में यह चाल है इसलिए हम यहाँ पर वेग शब्द का जो है इस्तमाल कर रहे है तो यहाँ पर भी 5 बटे 18 से मल्टिपलाई करेंगे तो यह 18 चोक बतर 24 पंचे 20 20 मीटर पर सेकेंड हो जाएगा अब तोरण बराबर हम लोग सुद्र लगाएंगे V-U बटे में T वी हमारे पास 20 है यू हमारे पास 10 है और बटे में टाइम जो है हमारे पास यह 10 है तो 10 बटे में 10 यानि कि 1 मीटर पर सेकेंड स्क्वार डी हमारा आंसर एक बस 20 मीटर पर सेकेंड की चाल से सीधी रेखा में चल रही है एक बस है जो सीधी रेखा में चल रही है तो हम लोग व्यग बूलते हैं ये ये को अच्छा तवरं कभ उत्पन होता है जब व्यग में पड़िवर्तन होता है और यहां पर हम यह भी देख पा रहे हैं कि दिशां में पड़िवर्तन नहीं होगा क्योंकि सीधी रेखा में बस जा रही है इसका मतलब है कि speed में परिवर्तन हो रहा होगा तो तोरण उत्पन होने का यहाँ पर मतलब है कि speed में परिवर्तन हो रहा है speed में परिवर्तन हो रहा है तोरण यहाँ यहाँ पर धनात्मक है तोरण है मतलब चाल में परिवर्तन यहाँ पर हो रहा है, दिशा में परिवर्तन तो नहीं हो रहा है, तोरण तो दिशा में परिवर्तन के कारण जो वेग में परिवर्तन होगा, उसके कारण भी उत्पन हो सकता है, लेकिन यहाँ पर दिशा में परिवर्तन तो नहीं हो रहा सीधी रेखा में है definitely व्यग में जो परिवर्तन है वो चाल में परिवर्तन के कारण हो रहा है तो दो सेकेंड के बाद बताओ कि चाल कितनी होगी तो ए बडावर वी माइनस यू बटे में T ए इंटू में T बडावर वी माइनस यू ये जो है ना ये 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 प्राडम्बिक वेग है यानि कि ये यू है ये यू है तो वी बडावर हो जाएगा यू प्लस 80 यू कितने है बीस है ये हमारे पास चार है दो सेकंड के बाद बताना है बीस प्लस आठ यानि कि 28 मीटर प सेकंड होगी तो डी हमारा आंसर एक देशिल वस्तू की चाल 06 मीटर पर सेकंड या चाल बडावर है किलोमेटर पर आवर में चेंज कर देना है तो 0.06 मीटर पर सेकंड है नā किलो मुटर पर मात्रक नहीं हो सकता है चाल का मात्रक चाल का इसाय मात्रक मीटर पर सेकंड होता है मीटर पर सेकंड इसाय मात्रक होता है किलो मीटर पर आर भी बोल सकते हैं तो यह सही है यह सही है अच्छा यह मेली मेटर पर सेकंड मेली मेटर भी क्या है मेली मेटर में भी हम लोग डिस्ट तो यहाँ पर हमारा set number 93 जो है समाप्त होता है, speed and velocity chapter का part 2 समाप्त होता है, मिलते हैं अगले part में, thank you so much.